दिल्ली में दिसंबर माह में अब तक कड़ाके की ठंड नहीं पड़ी है। ये महीना अभी कपा देने वाली सर्दी की बजाए दिन में गर्मी का एहसास करा रहा है। लेकिन अब मंगलवार से तेज बर फीली हवा मैदानी इलाकों में सर्दी को बढ़ा देंगी। सप्ताह क अंत तक अधिक्तम वा न्यूम्तम तापमान में गिरावट होने के कारण सर्दी अपने तेवर कड़े कर देगी। इस सप्ताह से घना को हुरा पढ़ने का भी अनुमान है। दिसंबर के मध्य की शुरुवात हो गई है और अधिक्तम तापमान 27 डिगरी से उपर चल रहा ह रविवार को अधिक्तम तापमान सामाने से 4 डिगरी अधिक 28.4 डिगरी सेलसियस वा न्यूमतम तापमान 8.8 डिगरी सेलसियस दर्ज हुआ था। जबकि सोमवार को अधिक्तम तापमान 27.1 डिगरी वा न्यूमतम तापमान 8.4 डिगरी सेलसियस रहा। अमूमन 12 दिसंबर से 16 दिसंबर के बीच अधिक्तम तापमान 23 तशमलो 2 डिगरी रहता है लेकिन इस बार ये 3 से 4 डिगरी अधिक चल रहा है मौसम विभाग की माने तो मंगलवार से बरफीली हवा के तेज होने के कारण तापमान में तेजी से गिरावट होने शुरू होगी पहाडों में पश्चमी विशोब का असर कम होने से भी ये गिरावट दर्ज होगी मंगलवार से तापमान 26 डिगरी और 8 डिगरी तक रहने का अनुमान है शुकरुवार तक अधिक्तम तापमान 24 डिगरी और नियूमतम तापमान 6 डिगरी तक पहुच जाएगा दरसल अभी तक कोहरा नहीं पढ़ा है और इसी कारण से धूप धर्दी तक पहुच रही है जब कोहरा पढ़ेगा तब सर्दी से राहत खत्म होगी इस सबता से कोहरा पढ़ने की भी संभावना है